Anubhaviaankhen सच दिखाते हैं, छुपाते नहीं। नमस्कार, आप देख रहे हैं Anubhaviaankhen news और मैं हूं आपके साथ संतोष गुप्ता। आइए देखते हैं बिहार की कुछ बड़ी खबरें।
खगड़िया में अलाव की चिंगारी से पांच घर जलकर राख, बाइक सहित किराना दुकान जलकर हुआ खाक। फायर ब्रिगेड टीम ने दो घंटे में पाया काबू। खगड़िया में रविवार की रात अलाव से धधकी आग ने पांच घरों को अपनी चपेट में ले लिया, जिससे पांचों घरों में रखे सामान सहित बाइक और एक किराना दुकान जलकर राख की ढेर में तब्दील हो गया। घटना गोगरी थाना क्षेत्र स्थित गोगरी नगर पार्षद के वार्ड नंबर 27 के छोटी मलिया गांव की है, जहां आग लगने से पांच घर सहित कई मोटरसाइकिल जलकर राख हो गए। मिली जानकारी के अनुसार इस आगजनी की घटना में छोटी मलिया गाँव के नौगत शर्मा के पुत्र छेदी शर्मा व राघु शर्मा, सियाराम शर्मा के पुत्र सुभाष शर्मा और आनंदी शर्मा के पुत्र सुधीर शर्मा एवं अन्य लोगों का घर जल गया। आगजनी की घटना में गृहस्वामी के घर में रखे गई कीमती सामान, मोटरसाइकिल एवं किराना दुकान का सारा सामान जलकर राख हो गया है। घटना के बारे में बताया गया कि सोमवार की देर शाम को सियाराम शर्मा के घर में ठंड से बचने के लिए लोग अलाव ताप रहे थे। फूस का घर होने के कारण आग धीरे धीरे घर को भी अपने आगोश में ले लिया। जब तक आगजनी की घटना घर वालों ने देखा तब तक काफ़ी लेट हो गया था। आग के लगने के बाद आसपास के लोग आग बुझाने के प्रयास में जुट गए। ग्रामीणों की सूझबूझ एवं प्रयास से आग पर काबू पाया गया, लेकिन आग पर काबू पाते पाते सुधीर शर्मा की दुकान, सियाराम शर्मा का मोटरसाइकिल व घर व रघु शाम व रघु शर्मा व छेदी शर्मा और सुभाष शर्मा के कई सामान जलकर राख हो गए। इस आगजनी की घटना में लाखों की क्षति होने की बात बताई जा रही है। हालांकि आगजनी की सूचना के बाद जब तक अग्निशमन वाहन भी पहुंची तब तक ग्रामीणों द्वारा आग पर काबू पा लिया गया था। सीओ रंजन कुमार ने कहा कि आकलन के बाद सरकारी प्रावधान के अनुसार पीड़ित परिवार को मुआवजा उपलब्ध कराया जाएगा। बताते चले कि जिस घर में पहले आग लगी वह फूस का बना हुआ था, जिससे उठी आग की लपटें भयावह रूप से धारण कर लिया और एक के बाद एक आसपास के घरों में आग फैलने लगी, जिससे लोगों में अफरा तफरी मच गई। लोग इधर उधर भागते हुए आग पर काबू पाने की जुगत में लगे रहे। काफ़ी मशक्कत बाद करीब दो घंटे बाद आग पर पूरी तरह काबू पाया जा सका। आज के लिए इतना ही। हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए Anubhaviaankhen news। दिखाते हैं सच और कुछ नहीं।
तो आज के लिए इतना ही। हमारे साथ बने रहिए और खुद को रखें अपडेट, तो देखते रहें Anubhaviaankhen news। और हाँ, पढ़िए भी अनुभवी आंखें अखबार, हमारे वॉलंटियर सदस्य बनिए और आधार कार्ड, वोटर कार्ड की फोटो कॉपी भेजते हुए हमें इस नंबर पर कॉल कीजिए eight eight two six two two seven eight zero two. Like और सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों।